हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है Dhruv Coaching Classes में। सीएमए फाउंडेशन के तो ऑनलाइन एग्जाम थे ही थे, साथ में अब इंटर और फाइनल के भी ऑनलाइन एग्जाम आ गए हैं। नोटिफिकेशन भी आ गया है, कल रात को ही आ गया था। तो अहम बातें हैं वो जान लीजिए, ये अच्छा है कि बुरा है, इंस्टीट्यूट ने आपने को इस के बारे में डिसीजन लेने को नहीं बोला है, भाई ने बोला है ऑनलाइन तो बस ऑनलाइन। आइए जानते हैं। देखिए अभी नोटिफिकेशन आ गया है ऑनलाइन के लिए। सबसे पहले तो जान लीजिए पेपर टाइप क्या रहने वाला आपका, एमसीक्यू भी हो सकते हैं, ये पॉसिबिलिटीज़ हैं, ट्रू फॉल्स, फिलअप्स और मैच मेकिंग और सब्जेक्टिव पेपर भी हो सकता है। अभी तक सब्जेक्टिव में दिक्कत है कि कैसे होगा, ये हो सकता है कि आपका कैमरा चला के कैमरे के आगे आप बैठ के आपको लिखना पड़े। Most probably MCQ, true false, fill ups और मैच मेकिंग तो होंगे ही होंगे। सब्जेक्टिव में क्वेश्चन कुछ ऐसे भी हो सकते हैं कि जो अपने बड़े बड़े क्वेश्चन है वो एज it is, जैसे एनपीओ का क्वेश्चन हो गया या कंपनी अकाउंट्स या एफएम के जितने भी क्वेश्चन होंगे वो एज it is आने वाले हैं, उनके सोल्यूशन आपको लिख के अपलोड करने हो सकते हैं। इसके बारे में देखने लायक होगा। Otherwise M MCQ, true false, fill ups और मैच मेकिंग तो है ही है, उनको तैयार करते रहिएगा। दूसरा, कैलकुलेटर अलाउड होगा, बिल्कुल। इससे पहले फाउंडेशन में भी एग्जाम हुआ था, उसमें भी कैलकुलेटर पूरी तरह से अलाउड था, बिल्कुल अलाउड रहेगा। दूसरा जान लीजिए भाई साहब, जब ऑनलाइन एग्जाम होगा, नोटिफिकेशन आएगा तो बोलेंगे कि भैया आपके कंप्यूटर में बेसिक नीड ये होनी चाहिए, तो अभी से अपनी तैयारी कर लें। विंडोज़ सेवन या विंडोज़ सेवन से ज़्यादा होना चाहिए, वेब कैम अच्छी तरह से चलना होना चाहिए, साउंड टेस्ट माइक वगैरह उसमें होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग इंटरनेट कनेक्शन, बीच में कटे नहीं इंटरनेट इंटरनेट कनेक्शन, ऐसा जुगाड़ आपका पहले से होना चाहिए। लैपटॉप वगैरह का जुगाड़ अभी से स्टार्ट कर दो, विंडो सेवन तो कम से कम होनी चाहिए, विंडो टेन हो तो बहुत बढ़िया। होम बेस्ड वाले जहाँ ध्यान रखें, यूज़र नेम और पासवर्ड आएंगे ना, वो एसएमएस या ईमेल के थ्रू आएंगे। तो जिन बच्चों के एसएमएस नंबर और ईमेल आईडी अपडेट नहीं है, वो ऑनलाइन एडमिशन स्टेटस में जाके वहाँ पे अपना अपडेट कर लें। Phone number, mobile phone number और ईमेल आईडी इंस्टीट्यूट को बता दें कि भैया फ्यूचर में आपको जो पासवर्ड और एसएमएस के थ्रू जो मिलेंगे वो ताकि आपके मोबाइल के ऊपर आ सकें, अदरवाइज एग्जाम में बड़ी दिक्कतें आएंगी। जो सेंटर बेस्ड है उनको अभी कुछ नहीं करना है, वो कहाँ जाएंगे वो अभी इंस्टीट्यूट बताएगा, इसके बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है। जब भी एक्चुअल एग्जाम होगा ना, ध्यान रखें उससे पहले कम से कम भी दो बार डेमो एग्जाम होगा। तो अब आपको सिलेबस से डर नहीं लगेगा, अब आपको एग्ज़ाम का जो पैटर्न है, एग्ज़ाम का जो तरीका है, एग्ज़ाम का जो ऑनलाइन सिस्टम है, उससे डर लगेगा। क्योंकि फाउंडेशन के जब एग्ज़ाम ऑनलाइन हुए तो उसमें भी ये दिक्कत आई थी, कई बच्चों के पास आईडी पासवर्ड पहुंचे ही नहीं, तो दोबारा एग्ज़ाम कराना पड़ा। तो ये नई नई चीज़ है, तो अब देखते हैं इंस्टीट्यूट इसमें कितना इनिशिएटिव लेता है। आप बच्चे इसमें टाइम वेस्ट ना करें कि अच्छा है कि बुरा है, भाई ने बोला है ऑनलाइन तो ऑनलाइन, सीधी सी बात है। ये अभी तक की अपडेट है, बाकी लोग आप जानते हैं, तैयारी करिएगा, टेस्ट सीरीज जरूर दीजिएगा Dhruv Coaching Classes की। धन्यवाद, नमस्कार, शुक्रिया।